मैं प्रेमचंद जयंती के तहत प्रेमचंद की कहानी सुनाने जा रहा हूँ, जिसका शीर्षक है मंत्र। एक गाँव में एक डॉक्टर रहता था, जिसका नाम था डॉक्टर चड्ढा। डॉक्टर चड्ढा बहुत ही अभिमानी और दयाहीन इंसान थे। एक बार भगत नाम का इंसान उनके बेटे को लेकर उस, उसके घर पे इलाज करवाने आए थे, जो बहुत ही बीमार था। भगत के बहुत ही विनती करने पर भी डॉक्टर चड्ढा ने उसको देखा भी नहीं। अपने समय पर घायल खेल, गोल्फ खेलने के लिए चले गए। भगत ने कहा, मेरे बेटे का इलाज नहीं हुआ तो वो मर जाएगा। मगर डॉक्टर चड्ढा ने, डॉक्टर चड्ढा टस से मस ना हुए और दूसरे दिन भगत का बेटा मर गया। समय बीतता गया। डॉक्टर चड्ढा पचास साल के हो गए। उन्होंने बहुत नाम और पैसा कमाया, बहुत बड़ा बंगला और क्लिनिक बनाया। बे, बेटे बेटे की शादी कर दी। बे, बेटा भी बड़ा हो गया था। उसके बेटे को सांप और जड़ी बूटियों में दिलचस्पी थी। एक बार उस उनके बेटे के जन्मदिन पर ही उनके बेटे को जहरीले सांप ने काट लिया। डॉक्टर चड्ढा के इलाज कर, करने पर भी वो ठीक नहीं हो, हो, हो रहा था। उसका शरीर पूरा नीला हो रहा था। गाँव में बात फैल गई थी कि कोई भी व्यक्ति उसे ठीक नहीं कर कर पाया कर पाया था। ये बात भगत के कानों में पहुँची और भगत वहाँ पर गया और भगत ने देखा और कहा कि समय अभी बीता नहीं है और वो मंत्र बोलता गया और जड़ी बूटी सुंघाता गया। जब सुबह हुई तो डॉक्टर चड्ढा के, डॉक्टर चड्ढा का बेटा ठीक हो गया और भगत वहाँ से चला गया और डॉक्टर चड्ढा सर, शर्म और लज्जा के मारे मरते गए और उन्होंने सोचा कि दूसरे दिन भगत से जाकर माफ़ी मांगेंगे।